नमस्कार, आप देख रहे हैं KaalChakra. मैं हूं श्रद्धा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit Suresh Pandey जी। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
नमस्कार।
दीपावली नहीं, आज होलिका दहन पर भी बरसेगा धन। देखिए होलिका दहन स्पेशल KaalChakra.
जी हाँ, आज है होलिका दहन। इस बार होलिका दहन पर कौन से उपाय दूर करेंगे आपका कष्ट, दरिद्रता, बढ़ाएंगे सुख और समृद्धि और बनाएंगे आपको मालामाल। आज का होलिका दहन स्पेशल KaalChakra जरूर देखिए, क्योंकि ये मौका फिर नहीं मिलेगा। इसीलिए बने रहिए KaalChakra के साथ। साथ ही एक और सूचना जो आपको बताना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आपका प्यार इतने सालों से मिल रहा है और आपके प्यार के साथ 4 अप्रैल को KaalChakra को पूरे 12 साल हो रहे हैं। आप अपने वीडियोस के माध्यम से KaalChakra के इस सुनहरे और बेमिसाल सफर का हिस्सा भी बन सकते हैं। Pandit Suresh Pandey जी और KaalChakra की पूरी टीम का मनोबल बढ़ा सकते हैं। आप हमें अपने वीडियोस हमारी मेल आईडी पर भेज सकते हैं। हमारी मेल आईडी है kaalchakra@bagnetwork.in। आप अपने अनुभव हमसे साझा करेंगे तो ये दिन हमारे लिए और आपके लिए और भी ज़्यादा खास बन जाएगा। इसके अलावा अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा नंबर है 01206652411। अपनी चर्चा को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का शुभ मुहूर्त।
7 मार्च 2023 दिन मंगलवार। आज फाल्गुन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है, शाम 6:09 तक। इसके बाद चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि शुरू होगी। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रात 2:22 तक है। उसके बाद उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। धृति योग रात 9:15 तक है। इसके बाद शूल योग शुरू होगा। आज छोटी होली यानी होलिका दहन का दिन है। आज बसंत पूर्णिमा है और आज लक्ष्मी जयंती भी है। आज के कुछ अशुभ मुहूर्त भी हैं, जैसे मंगलवार है ना, तो राहु काल रहेगा दोपहर 3 बजे से शाम 4:30 बजे तक और यमगंड काल रहेगा सुबह 9:36 से सुबह 11:04 तक और गुलिक काल रहेगा दोपहर 12:32 से दोपहर 2 बजे तक। इन अशुभ समयों में किसी नए कार्य की शुरुआत या यात्रा के लिए प्रस्थान बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
तो आज होलिका दहन है और हर कोई होलिका दहन करता है, लेकिन उसका सही मुहूर्त क्या है, होलिका दहन का महत्व क्या है, आइए पंडित जी से हम जानते हैं। पंडित जी बताइए, आज होलिका दहन है, शुभ मुहूर्त क्या है और होलिका दहन का महत्व क्या है?
देखिए, प्रदोष काल में होलिका दहन करना शास्त्र सम्मत माना गया है, लेकिन इस बार थोड़ा सा व्यतिक्रम हुआ है। व्यतिक्रम ये हुआ है, काशी के पंचांग में होलिका दहन को आज 7 तारीख की सुबह 4:45 से 5:58 के बीच में होलिका दहन का मुहूर्त बताया गया है। वो इसलिए कि कुछ लोगों की मान्यता है कि मंगलवार को होली नहीं जलानी चाहिए, तो सूर्योदय से पहले होली सोमवार में जला दी जाए ताकि मंगलवार का दोष ना लगे। कुछ लोगों की मान्यता ये है। और जो ज़्यादा मान्यता है वो ये कि इस बार होलिका दहन का मुहूर्त कुल 2 घंटे 27 मिनट का है, जो आज शाम 6:24 से रात 8:51 तक रहेगा। तो इसमें भी होली जलाई जाएगी प्रदोष काल में, और सुबह कल 8 तारीख को होली मनाई जाएगी। जय मां विंध्यवासिनी।
तो यानी कि आज होलिका दहन होगा और कल यानी कि 8 तारीख को होली खेली जाएगी, रंग अबीर गुलाल से तब होली खेलेंगे। और एक बार फिर से आपको याद दिला दूं, 4 अप्रैल को Kaalchakra को पूरे हो रहे हैं 12 साल। आप अपने वीडियोस के जरिए Kaalchakra के सुनहरे और बेमिसाल सफर का हिस्सा बन सकते हैं। पंडित जी यानी कि Pandit Suresh Pandey जी और Kaalchakra की पूरी टीम का मनोबल बढ़ा सकते हैं। आप हमें अपने वीडियोस हमारी ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है kaalchakra@bagunetwork.in। आप अपने अनुभव हमसे साझा करेंगे तो ये दिन हमारे लिए और आपके लिए भी बहुत खास बन जाएगा। चलिए अब राशि अनुसार ज़रा चर्चा करते हैं और राशि अनुसार अपनी चर्चा को शुरू करते हुए सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज मेष राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
देखिए, इस होली का दहन के पावन अवसर पर मेष राशि के जातकों का जो ग्रह गोचर है वो ये है कि मेष राशि में राहु है और धन स्थान में मंगल है जो लग्न जो राशि का स्वामी है, और आमदनी के स्थान में सूर्य बुध शनि है। ऐसे में अगर ग्रह गोचर को देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि मेष राशि के जातकों को इस साल होली का दहन के स्थान पर जाने पर पूर्व या दक्षिण पूर्व दिशा की ओर खड़ा होना चाहिए और वहीं खड़े होकर के होलिका में जो भी सामग्री आपको डालना हो डालना चाहिए।
सामग्री डालते समय ओम अंग अंगारकाय नमः या मंगल गायत्री मंत्र का जप करना चाहिए, बोलना चाहिए 2-4 बार। जब क्या करोगे, 2-4 बार बोलना चाहिए। होलिका दहन के बाद घर आकर के गाजर के हलवे का प्रसाद भगवान को समर्पित करना चाहिए। और दूसरे दिन, मतलब आज जैसे होली जल गई तो कल सुबह होलिका की जो बुझी हुई राख है, ठंडी राख है, उस राख को थोड़ा सा घर ले जा करके तेल में मिला करके अपने शरीर पर मल करके फिर स्नान करिए। इससे माँ लक्ष्मी की कृपा मिलेगी, रोग से मुक्ति होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय माँ विंध्यवासिनी।
और वृषभ राशि वालों को होलिका दहन पर क्या कुछ उपाय करने चाहिए ताकि उनकी जो परेशानियां हैं वो दूर हों, जानेंगे हम पंडित जी से। लेकिन उससे पहले कॉलर जुड़ चुके हैं। दलजीत जी, बहुत बहुत स्वागत है, आप बात कर सकते हैं पंडित जी से।
हाँ, नमस्कार जी।
हाँ नमस्कार, क्या नाम है?
मेरा नाम दलजीत कुमार है, मैं ऊना हिमाचल से बोल रहा हूँ। मेरी डेट ऑफ बर्थ है 30 अगस्त 1960।
जी?
तो मेरे काम के बारे में मुझे बताइए कि मैं आगे क्या करूँ। मैं एक प्राइवेट जॉब कर रहा था, वो नौकरी मुझे छूट गई है बिल्डिंग लाइन में। तो आगे मुझे मेरा भविष्य क्या रहेगा, और मैं एक घर का एक मंजिल और बनाना चाह रहा हूँ, वो कब तक बनेगी?
ठीक है। मंगल और बुध दोनों ग्रहों की स्थिति चतुर्थ दशम है, बृहस्पति से इत्तेसाल नहीं है। मंगल का इत्तेसाल बृहस्पति से है, बुध का इत्तेसाल नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी उम्र भले ही 64 साल की हो गई है, लेकिन आप अपने जीवन में अभी भी संतुष्ट नहीं हैं, जबकि आपने जीवन में ठीक उपलब्धियां अर्जित की हैं। ऐसा नहीं है कि आपका जीवन खराब गया है, लेकिन अभी आपको अपने जीवन से असंतुष्टि है। जहाँ तक आपके कुछ करने का प्रश्न है तो मैं बताऊं कि आपको अगर नौकरी मिले तो सबसे अच्छा है, नौकरी करना चाहिए। किसी मतलब कि बिजली से रिलेटेड, तांबा या किसी धातु से रिलेटेड संस्था में नौकरी करनी चाहिए, या किसी ट्रांसपोर्ट में, लॉजिस्टिक कंपनी में भी आपको नौकरी करना चाहिए। और यदि आप व्यवसाय करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे अच्छा व्यवसाय जो होगा वो अनाज का व्यवसाय होगा। अगर आप अनाज का व्यवसाय करें तो उसमें आपको अच्छी सफलता मिलेगी। घर बनाने की जहाँ तक बात है, चतुर्थ भाव का स्वामी मंगल सूर्य से चतुर्थ दशम है। अभी थोड़ा समय लगेगा, घर जरूर बनेगा, लेकिन थोड़ा समय लगेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब वृषभ राशि की बात करेंगे। मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज वृषभ राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
आपके राशि में तो मंगल इस समय विराजमान है और होली पर चंद्रमा की स्थिति आपके कुंडली में चतुर्थ भाव में है। तो अब भैया आप दक्षिण पूर्व दिशा की ओर खड़े होकर के होलिका में सामग्री डालिएगा। साउथ ईस्ट में खड़े होकर के और नॉर्थ वेस्ट की तरफ मुंह करके होलिका में सामग्री डालिएगा। होलिका में सामग्री डालते हुए ओम नमः शिवाय बोलिएगा या शिव गायत्री मंत्र का जप कर दीजिएगा। जो भी आपको आता हो 2-5 बार कह दीजिएगा। होली के दिन सुबह माने कल सफ़ेद कपड़े में 11 चुटकी होलिका दहन की राख रख लीजिएगा जा कर के, और उसमें एक चांदी का सिक्का डाल दीजिएगा और उसको बांध करके अपनी तिजोरी में रख लीजिएगा। इसका असर देखिएगा कि पूरे साल आपकी तिजोरी पैसे से खाली नहीं होगी। हर समय आपके पास धन आता रहेगा, पैसे की बरकत रहेगी। मुकदमे में, दवाई में आपका पैसा खर्च नहीं होगा, दवाई और मुकदमे से आप बचे रहेंगे। तो इन सब बातों का ख्याल रखेंगे तो लक्ष्मी की कृपा जरूर होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
और आज की चर्चा बहुत खास है क्योंकि होलिका दहन से जुड़े उपाय बता रहे हैं। होलिका दहन का महत्व आपको पंडित जी ने बताया। अपनी इस खास चर्चा को हम जारी रखेंगे, लेकिन कांता हमारे साथ कॉलर जुड़ चुकी हैं। कांता जी स्वागत है, आप बात कर सकती हैं पंडित जी से।
जी मैं पंडित जी राम राम।
सुखी रहो।
मेरे बेटे का नाम राहुल है और बहू का नाम अंजलि है। क्या वो विदेश में जा पाएंगे?
बेटे के विदेश जाने के संदर्भ में प्रश्न है तो देखो, ऐसा है कि आपके पुत्र भाव से कांता, आपका पुत्र भाव जो है वो उसका स्वामी है शुक्र और उससे गमन स्थान का स्वामी है बुध, जो इस समय स्थिर राशि में बैठा हुआ है, कुंभ राशि में। ज्योतिष का एक फार्मूला है, स्थिर स्वदेशै बहुभाग्य युक्ता स्थिर ग्रह भूरि धनान्वित स्यात्। तो स्थिर स्वदेशै बहुभाग्य युक्ता, उन्हें अपने ही देश में उन्नति मिलेगी, अपने ही देश में प्रगति का अवसर मिलेगा और विदेश जाने का योग अभी नहीं बना हुआ है। अभी कम से कम अगर विदेश जाना भी चाह रहे हैं तो 2-3 साल तक विदेश जाने का कोई योग नहीं बना हुआ है। अभी अपने ही देश में इनका मान सम्मान बढ़ेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे होलिका दहन में चढ़ाई जाने वाली पूजा की सामग्री की। इस पूजा सामग्री का महत्व क्या है, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी, क्या कुछ चढ़ाया जाता है होलिका दहन में?
देखिए, <clears throat> होलिका में शक्ति सामर्थ्य के अनुसार हर ऐसी चीज़ डालनी चाहिए जो पवित्र हो। अब मैं आपको होलिका दहन में चढ़ाई जाने वाली पूजा सामग्री के महत्व के बारे में बताता हूँ। होलिका दहन में उम्बी, उम्बी जानते हैं क्या? धान की एक प्रजाति होती है, गोबर के बने हुए उपले, बड़कुले जिनको कहते हैं, नारियल और नाड़ा जिसको कलावा भी कहते हैं, ये सब चीज़ें मतलब कि होलिका में अर्पित की जाती हैं। उम्बी एक नए प्रकार के धान का प्रतीक है। इस समय गेहूं की फसल कटती है। ईश्वर को धन्यवाद देने के उद्देश्य से उम्बी होलिका दहन में अर्पित की जाती है। उम्बी का भोग अग्निदेव को प्रसाद के स्वरूप में चढ़ाया जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि होलिका दहन की पूजा में गोबर के बने बड़कुले क्यों अर्पित किए जाते हैं। अग्नि और इंद्र बसंत पूर्णिमा के देवता माने गए हैं। ये अग्नि को गहने पहनाने का प्रतीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि होलिका दहन की पूजा में नारियल और नाड़ा अर्पित क्यों किया जाता है। नारियल को धर्म ग्रंथों में श्रीफल कहा गया है। इसे चढ़ाकर वापस लाते हैं, जलाते नहीं हैं और प्रसाद रूप में ग्रहण करते हैं। वहीं नाड़े को वस्त्र का प्रतीक माना गया है। होलिका को श्रृंगारित करने का भाव इसमें निहित है और इसीलिए नाड़ा समर्पित किया जाता है। जय मां विंध्यवासिनी।
तो इस खास चर्चा को हम जारी रखेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि kaalchakra@bagnetwork.in, जिस पर आप अपनी date of birth, time of birth, place of birth, अपना फ़ोन नंबर, अपनी समस्या लिखकर भेजें। आप भी लकी विजेता बन सकते हैं। हमारी ईमेल कुंडली आपकी इस कार्यक्रम में शामिल हो सकती है और आज के ईमेल कुंडली विजेता कौन है बताएंगे थोड़ी देर बाद। और एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सचिन जी, बहुत बहुत स्वागत है, बात करिए पंडित जी से।
पंडित जी प्रणाम।
सदा सुखी रहो बेटा।
पंडित जी सचिन सिंह नाम है मेरा, मिर्जापुर से मैं बोल रहा हूँ। मैं बहुत दिन से प्रयास कर रहा हूँ आपसे जुड़ने के लिए।
जी,
मैंने बहुत बार ट्राई भी किया फोन, लेकिन आज मेरी किस्मत खुली, आज आपसे बात करने का मौका मिला है। मैं आपका प्रोग्राम कई सालों से देख रहा हूँ और मेरी जिंदगी में काफी सुधार आया हुआ है। मेरा दो सवाल है। एक, मैं घर होना चाहता हूँ, उसका कोई संयोग बन नहीं पा रहा है, और दूसरा अपना घर बनवाना चाह रहा हूँ,
क्या करवाना चाहते हो? जी।
बट उसका संयोग नहीं बन पा रहा है। दूसरा सवाल मेरे करियर को लेकर है पंडित जी। मेरा जन्म है 3 नवंबर 1990 भोर में 4:19 पे। मेष राशि है मेरा पंडित जी, मेरे जन्म बर्थ के हिसाब से।
देखो बेटा, ऐसा है कि मेरे समझ से जो आपने प्रश्न किया है सचिन बाबू, आप घर बनवाना चाहते हैं। आपके चतुर्थ भाव का स्वामी शुक्र शनि से द्वितीय द्वादश है। घर बनने में अभी 3 साल का वक्त लगेगा। 3 साल का समय मतलब सन 2025 के अंत से 2026-27 में आपका घर बनकर तैयार होगा और वो भी छोटा सा ही घर होगा, बड़ा घर नहीं होगा, क्योंकि आपके गृह भाव का स्वामी शुक्र उच्च राशि में भले बैठा हुआ है लेकिन शनि से द्वितीय द्वादश की स्थिति में है, इसलिए अभी आय स्रोत इतनी अच्छी नहीं है कि बड़े घर का निर्माण हो सके। दूसरा प्रश्न आपने अपने करियर के लिए किया है, तो दसम भाव का मंगल इस बात का संकेत करता है कि अभी तो संतोषजनक कार्य करके आपको अपनी आजीविका चलानी पड़ेगी, लेकिन फरवरी 2025 के बाद आपको आय स्रोत के नए साधन मिलेंगे। और मुझे जहाँ तक लगता है कि सरकारी ठेकेदारी अगर कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड आप करें या प्रॉपर्टी का काम आप करें तो इसमें आप दिन दूना रात चौगुना उन्नति कर सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात करेंगे मिथुन राशि की। मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज मिथुन राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
यदि आपकी मिथुन राशि है तो आप जान लीजिएगा कि आपके पराक्रम स्थान में इस समय चंद्रमा विराजमान है और आपके भाग्य स्थान में सूर्य बुध शनि की स्थिति बनी हुई है। मंगल आपके 12वें भाव में है। तो आप क्या करेंगे होलिका दहन पे? आप पश्चिम या दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट की ओर खड़े हो जाइएगा, नॉर्थ ईस्ट की तरफ मुंह कर लीजिएगा और जो भी सामग्री आप घर से होलिका में डालने के लिए लाए हैं उसे आप डालिएगा। और अगर आपको याद रहे तो ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः इस मंत्र को बोल करके 5 बार सामग्री डालिएगा। कल होली का दहन के बाद मूंग की दाल का हलवा बनवाइएगा, उसका देवी देवताओं को प्रसाद चढ़ाइएगा और उसे लोगों में बांटिएगा। होली के सुबह हरे रंग के कपड़े पहनिएगा और हरे रंग के कपड़े में होलिका की 3 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ अगर हकीक पत्थर मिल जाए तो बांधकर उसे अपने तिजोरी में रख लीजिएगा। इससे भी लक्ष्मी की कृपा मिलती है। जय मां विंध्यवासिनी।
कर्क राशि वाले क्या कुछ करें ताकि मां लक्ष्मी की कृपा उन्हें मिले, आज होलिका दहन पर वो क्या उपाय करें, ये हम जानेंगे पंडित जी से। लेकिन उससे पहले लखनऊ से कॉलर जुड़ चुके हैं अजय जी, स्वागत है, बात कर सकते हैं आप पंडित जी से।
जी प्रणाम गुरु जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
पंडित जी, मैं अजय कुमार मिश्रा लखनऊ से बोल रहा हूँ।
जी जी।
पंडित जी, मुझे अपनी बेटी के विवाह के विषय में जानना था। उसकी डेट ऑफ बर्थ है 3 अक्टूबर 1999 सायं 4 बजे, लखनऊ।
जी।
देखो भैया, आपके बेटी के अजय विवाह का समय बन चुका है और अब इसमें ज़्यादा देर नहीं है। अक्टूबर नवंबर तक कहीं ना कहीं शादी फिक्स हो जाएगी और अगले साल जनवरी फरवरी मार्च तक शादी संपन्न हो जाएगी और इंजीनियर लड़के के साथ विवाह होगा या तकनीकी क्षेत्र में काम करने वाले लड़के के साथ विवाह होगा, संपन्न परिवार में विवाह होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। विवाह का योग बना हुआ है, आप केवल थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो बहुत सुंदर विवाह होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज कर्क राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
देखिए, अगर आपकी कर्क राशि है तो आपका स्वामी चंद्रमा इस समय सिंह राशि में द्वितीय भाव में स्थित है और मंगल की स्थिति जो है आपके एकादश भाव में है और आपके मृत्यु स्थान में चूंकि सूर्य बुध शनि तीनों ग्रह हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस होलिका दहन पर कुछ आपको विशेष करना है। विशेष क्या करेंगे आप? होलिका दहन के समय अगर आप शाम को उपस्थित हों तो उत्तर या उत्तर पश्चिम दिशा की ओर खड़े होकर के होलिका में सामग्री डालें। सामग्री डालते समय महामृत्युंजय मंत्र का जप करें। होलिका दहन के बाद चावल से बनी मिठाई बांटें। होली के दिन सुबह सफ़ेद रंग के कपड़े में 7 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ 7 गोमती चक्र बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। एक साल तक इसको रखें, इससे आपकी आर्थिक स्थिति में जरूर सुधार होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
होलिका दहन पर कौन से उपाय आपको मालामाल बना सकते हैं और आपके जीवन को खुशियों से भर सकते हैं, यही आज Kaachakra में पंडित जी आपको बता रहे हैं। अपनी इस खास चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे होलिका दहन की पूजा विधि के बारे में। होलिका दहन पर कैसे करें पूजा, कैसे करें परिक्रमा, किस दिशा की तरफ मुंह करके जलाएं होलिका और होलिका की अग्नि में किन चीजों की आहुति दें, आइए जानते हैं। बताएं पंडित जी।
देखिए, दोपहर में आज दोपहर में जिस स्थान पर होली का आयोजन किया जा रहा है, होलिका जलाने का आयोजन किया जा रहा है या किया गया है, उसके अगल बगल हो सके तो साफ सफाई का कार्यक्रम करें। सफाई के बाद होलिका दहन के लिए सूखी लकड़ी और सूखे कंडों की व्यवस्था करें। अगर गोबर के उपले मिल जाएं तो सबसे अच्छा। और गाय का गोबर लेकर के उससे अगर आपसे बन सकती है तो प्रहलाद और होलिका की मूर्तियां बनाएं।
नहीं बन सकती है तो मत परेशान हो। भगवान नरसिंह की आराधना के लिए सभी आवश्यक वस्तुओं को तैयार करें। प्रदोष काल में माने आज शाम को 6:24 के आसपास पूजा शुरू करें। परिवार के सदस्य अगर जा सकते हैं होली के पास तक, होलिका के पास तक, तो होलिका की क्लॉकवाइज 3 परिक्रमा करें और भगवान नरसिंह का नाम जप करते हुए हाथ में 5 प्रकार के अनाज अग्नि में डालें। पवित्र अग्नि के फेरे पूरे करते समय होलिका को ढकने के लिए एक कच्चा सूत लें। पवित्र अग्नि में गाय के गोबर, सूखे चने, जौ, गेहूं, ये सब चीज़ें डालना चाहिए। होली के रंगों को गुलाल की तरह पवित्र अग्नि में डालें और होलिका को जल की आचमन भी अर्पित करें। होली में जल ना डालें, होली के बाहर जल गिरा सकते हैं। अंत में जली हुई आग की कुछ राख जब ठंडी हो जाए तो उसे इकट्ठा करें और इसे अपने घर में रखें। आप इसे अपने घर में निगेटिविटी दूर करने के लिए छिड़क भी सकते हैं और इसका तिलक भी अपने माथे पर लगा सकते हैं। इसका तिलक सब प्रकार के दुर्भाग्य को आपके दूर करेगा और निसंदेह आपको सौभाग्यशाली बनाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
और हमारे आज के ईमेल कुंडली विजेता कौन है ये हम आपको बताएंगे थोड़ी देर में, लेकिन आपको भी ये सुनहरा अवसर मिल सकता है। आपको kaalchakra@bagnetwork.in पर अपनी date of birth, time of birth, place of birth, अपनी समस्या और अपना फ़ोन नंबर भेजना है। हो सकता है आप भी वो लकी विजेता बने। चलिए अब बात करेंगे सिंह राशि की। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज सिंह राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
इस होली के पावन अवसर पर सिंह राशि के जातकों को बताना चाहता हूं कि आपके राशि में चंद्रदेव विराजमान है भैया, और आपके सप्तम भाव में सूर्य बुध शनि की युति बनी हुई है, लेकिन आपके मृत्यु भाव में शुक्र और बृहस्पति हैं। ऐसे में समस्या उत्पन्न होती है कि आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्या कुछ उत्पन्न हो सकती है। ऐसे में आप होलिका दहन के समय साउथ ईस्ट, दक्षिण पूरब दिशा में खड़े होइएगा और नॉर्थ ईस्ट की तरफ, उत्तर पश्चिम की तरफ मुंह करिएगा और होलिका में जो भी सामग्री आपको डालना है सामर्थ्य के अनुसार उसे डालते हुए सूर्य गायत्री मंत्र का जप करिएगा या ओम घृणि सूर्याय नमः या ओम सूर्याय नमः, इस मंत्र को 2-5 बार बोलिएगा, क्योंकि सूर्यदेव आपके राशि स्वामी हैं। इसी माध्यम से आप सूर्य को भी याद कर लेंगे। होलिका दहन के बाद कल केसर से बनी मिठाई लोगों में बांटिएगा और होली के दिन सुबह सुनहरे रंग के कपड़े में, अर्थात कल सुबह 5 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ सूर्य यंत्र और तांबा का पुराना सिक्का बांध करके अपने तिजोरी में स्थापित कर लीजिएगा। फिर कभी आपका पैसे से हाथ खाली नहीं होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज कन्या राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
तो कन्या राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी तो रोग शत्रु के स्थान में बैठा हुआ है, छठे भाव में बैठा हुआ है और वो भी सूर्य शनि के साथ बैठा हुआ है। तो कहीं न कहीं से ये होली जो है आपके लिए बड़ी प्रभावशाली या बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती है। तो आप क्या करें कि अच्छाई हो जाए, तो आप होली जहाँ जलेगी वहाँ से होली से दक्षिण दिशा में खड़े होइए उत्तर मुंह करके, और होलिका में जो भी सामग्री आप डालना चाहते हैं, गोबर का कंडा, लकड़ी, अनाज, अबीर गुलाल, जो भी सामान आप डालना चाहते हैं उसको श्रद्धापूर्वक ओम बुं बुधाय नमः ये कहते हुए आप समर्पित करिए। और होलिका दहन के बाद मूंग की दाल से बनी मिठाई लोगों में जरूर बांटिए, गुझिया वगैरह भी बांटिएगा, लेकिन मूंग के दाल की बनी मिठाई भी बांटिएगा। और कल सुबह होली के दिन जहां होली जली है वहां जा करके सुबह हरे रंग के कपड़े में 11 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ तांबे का छेद वाला 7 सिक्का बांधकर अपनी तिजोरी में रख लीजिए। इससे दरिद्रता दूर होगी, पैसे की बरकत होगी और निश्चित रूप से आप समृद्धि की तरफ बढ़ेंगे। कन्या राशि वालों को कल होली पर हाथ में कपूर रगड़ करके उसको सूंघना भी चाहिए, इसका बहुत असर पड़ेगा। कल नहाने के बाद थोड़ा सा कपूर लीजिएगा और दोनों हाथों में ऐसे मलिएगा और मलने के बाद कपूर को ऐसे नाक के पास लगा करके 2-3 बार सूंघिएगा। इससे पूरे साल आपको कोई बीमारी टच नहीं करेगी, ये विश्वास रखिएगा। जय मां विंध्यवासिनी।
4 अप्रैल को Kaalchakra को 12 साल पूरे हो रहे हैं। आप अपने वीडियोस के माध्यम से Kaalchakra के सुनहरे और बेमिसाल सफर का हिस्सा बन सकते हैं। Pandit Suresh Pandey जी और Kaalchakra की पूरी टीम का मनोबल बढ़ा सकते हैं। आप हमें अपने वीडियोस हमारी मेल आईडी पर भेज सकते हैं जो है kaalchakra@bagnetwork.in। आप अपने अनुभव हमसे साझा करेंगे तो ये दिन और भी ज़्यादा खास बन जाएगा।
होलिका दहन की राख कैसे दिलाएगी अच्छी सेहत और सफलता, साथ ही अपने मन और घर से नेगेटिविटी दूर करने के लिए आपको होलिका दहन की राख से जुड़ा कौन सा अचूक उपाय करना चाहिए, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखिए, कभी कभी ऐसा होता है कि आप बाहर खुश रहते हैं, लेकिन जब आप घर में पहुंचते हैं तो आप उदास हो जाते हैं। उसके बहुत से कारण हैं। पहली बात तो घर में वास्तु दोष होगा। दूसरी बात, घर में निगेटिविटी होगी। घर में निगेटिविटी गंदगी से होती है। बंद पड़ी हुई अगर घड़ी है घर में, उलझे हुए इलेक्ट्रिक के तार हैं घर में, या घर में पुराने जूते ऐसे पड़े हुए हैं जो अब पहने नहीं जाने हैं, या पुराने कपड़े ऐसे पड़े हुए हैं जिन्हें अब पहनना नहीं है, या आप ये समझ लीजिए कि कबाड़ का सामान आपके घर में कहीं न कहीं इकट्ठा हुआ है, छिपकलियां आपके घर में काफ़ी संख्या में हो गई हैं, घर की दीवारों में नमी आ गई है, फर्श टूटी हुई है, दीवार पर रंग खराब हो चुका है। तो ये सारे कारण ऐसे हैं जो घर में नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ावा देते हैं। और जब नकारात्मक ऊर्जा होगी तो वहाँ न आपको ठीक से नींद आएगी, न आप हंस पाएंगे, न आप प्रसन्न होकर भोजन कर पाएंगे। केवल तनातनी, खींचातानी और परिवार में एक प्रकार से संघर्ष की स्थिति बनती है। इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि कल सुबह होलिका की राख को घर ले आकर के और घर की चारों दिशाओं में, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चारों दिशाओं में एक एक चुटकी राख छिड़किएगा। और यदि आप अपने घर की नकारात्मक ऊर्जा से बहुत परेशान हैं तो जब होली जल जाए तब आप होलिका का जलता हुआ एक कंडा मिट्टी के करवे में रख करके अपने घर तक ले आइएगा और उसे घर के अग्निकोण में, साउथ ईस्ट में रख दीजिएगा। भले वो 10-5 मिनट के बाद बुझ जाए। अग्नि को अपने घर के आग्नेय कोण माने साउथ ईस्ट में रख दीजिएगा, मिट्टी के करवे में ही रखिएगा और वो अपने से बुझ जाए तो बुझ जाए। अच्छी सेहत के लिए होली के दिन कल होलिका की राख को शरीर में मलिएगा, फिर स्नान करिएगा। जीवन में सफलता पाने के लिए होलिका दहन की राख से हर दिन एक डब्बे में होलिका दहन की राख रख लीजिए और हर दिन आप, अगर आपको लगता है कि आपको नज़र, जादू टोना, ब्लैक मैजिक कुछ भी आपके साथ हुआ है, तो होलिका की राख से अगर आप 40 दिन तिलक कर लेंगे माथे पर तो इसका प्रभाव समाप्त हो जाएगा। और एक सूखा जटा वाला नारियल और थोड़ा सा एक मुट्ठी काला तिल और पीली सरसों, ये जरूर होलिका में डाल दीजिएगा। इससे आपका सौभाग्य उदय होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज तुला राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
चलिए, अगर आपकी तुला राशि है तो आप जान लीजिए कि आपके राशि में केतु विराजमान है और आपके पंचम भाव में तो सूर्य बुध शनि हैं, ये चीज़ अच्छी है, लेकिन आपके रोग शत्रु के स्थान में बृहस्पति और शुक्र हैं, मृत्यु के स्थान में मंगल। कहीं न कहीं से आपकी राशि इस समय थोड़ी सी कमज़ोर चल रही है। तो इस होली पर बात बन जाए, इसके लिए आप होलिका का जहां आयोजन किया गया है उसके पश्चिम दिशा में पूरब मुंह करके खड़े होइए और जो भी सामग्री आपको डालना है होलिका में उसे डालिए और भगवान शिव का ध्यान करते हुए ओम नमः शिवाय जरूर बोलिए। होलिका दहन के बाद कल दिन में नारियल से बनी मिठाई जरूर लोगों में बांटिए और कल सुबह क्रीम रंग के कपड़े में 7 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ 7 पीली कौड़ियां बांधकर अपने तिजोरी में रख लीजिए। इससे अर्थव्यवस्था पर आपके अनुकूल असर पड़ेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज वृश्चिक राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
देखिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए तो ये कहना चाहूँगा कि आपके सुख स्थान में सूर्य बुध शनि हैं और आपके संतान भाव में शुक्र और बृहस्पति की स्थिति है। उपासना और विद्या का भी यही स्थान है। शत्रु स्थान में भले राहु की स्थिति है, लेकिन जीवन साथी का स्थान जो है वो मंगल से युक्त है। ऐसे में आप उत्तर दिशा की ओर खड़े होइएगा, दक्षिण की ओर मुंह करिएगा और होलिका में जो भी सामग्री डालना हो उसको ओम पवन नंदनाय नमः या ओम हंग हनुमताय स्वाहा कहते हुए डालिएगा। होलिका दहन के बाद छुआरे होली के दिन बांट सकते हैं या लाल कपड़े में बांध करके 17 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ एक मूंगा, अगर देसी मूंगा नहीं मिलता है तो इटालियन मूंगा ही सही, अपने तिजोरी में रख लीजिए, फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। वृश्चिक राशि वाले सिर ढककर पगड़ी पहनकर होली खेलें। लाल गुलाल अपने सहपाठियों, सहकर्मियों और कारोबारी मित्रों को लगाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और बिजनौर यूपी से हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुकी हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अपना नाम बताते हुए बात करिए पंडित जी से।
पंडित जी नमस्कार।
खुश रहो बेटा।
पंडित जी मेरा नाम है कृतिका, मेरा डेट ऑफ बर्थ है 23 मार्च 2008, रविवार, समय रात 8:30 बजे। पंडित जी मेरा सपना है विदेश जाके रहने का, तो क्या वो पूरा हो पाएगा और मुझे किस एजुकेशन फील्ड में जाना चाहिए?
देखो कृतिका, ऐसा है कि तुमने प्रश्न गमन के लिए किया है और अभी तुम्हारी उम्र हो रही है 15 साल। अभी 10 साल तक विदेश जाने का कोई सपना मत देखो। 26वें साल में अगर तुम चाहोगी तो विदेश जाने का योग बनेगा। अभी मन लगाकर पढ़ाई करो। विदेश में सक्सेस होने के लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी है। वहाँ जा कर के क्या लेबर का काम करोगी? इसलिए अभी पढ़ाई पर फोकस करो। जब समय आएगा तो विदेश के लिए देखा जाएगा, ठीक है। और जब तक तुम्हारे विदेश जाने का समय होगा तब तक मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि यूएसए, कनाडा, यूरोप से किसी मामले में भारत कम नहीं होगा। भारत की स्थिति उस समय उन देशों से अच्छी होगी। उन देशों से बहुत ही सुख और शांति का माहौल भारत में होगा, क्योंकि भारत का भविष्य बहुत जल्दी परिवर्तित होने वाला है और यहाँ हर प्रकार की सुख सुविधा के साथ शांति और सद्भाव मिलेगा। तो इसलिए अभी तुम सोच रही हो विदेश जाने के लिए, बच्ची हो आप, पूरे विश्व का हाल नहीं समझ पा रही हो। अभी आप पढ़ाई पर ध्यान दो। अभी आप विदेश जाने के बारे में कदापि न सोचो। अभी आप फोकस अपने करियर पर करो और कुछ बन करके दिखाओ। विदेश जाने की बात तो बाद की है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आज के जो ईमेल कुंडली विजेता है उनका क्या नाम है, हो सकता है वो आप भी हो, थोड़ी देर में आपको बताएंगे। लेकिन बाकी लोग अपनी समस्या भेज सकते हैं, अपनी date of birth, time of birth, place of birth, अपना फ़ोन नंबर बिल्कुल लिखना ना भूलें। kaalchakra@bagnetwork.in पर आप भेजें, आप भी लकी विजेता बन सकते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज धनु राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
देखिए, अगर धनु राशि है तब तो ये बात पक्की है कि तीसरे भाव में सूर्य बुध शनि के साथ स्थित है। शनि अपने मूल त्रिकोण राशि में है और अब आपके ऊपर से साढ़े साती भी खत्म हो गई है। तो राहत ये है कि चतुर्थ भाव में आपके दो दो शुभग्रह हैं, गुरु और शुक्र, और आपके भाग्य स्थान में चंद्रमा की स्थिति है। तो कहने का मतलब कि अच्छे दिनों की शुरुआत तो हो गई है, लेकिन होलिका दहन के समय होलिका के पास जब जाइएगा तो पूरब दिशा में खड़े होइएगा, पश्चिम की ओर मुंह करके, और दाहिने हाथ से होलिका दहन में जो भी सामग्री आपको डालना हो, अनाज हो गया, गोबर के उपले हो गए, लकड़ी हो गई, नई फसल जैसे जौ या गेहूं हरा है तो उसको थोड़ा सा उखाड़ लिया, उसको जला लिया उस आग में, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। सामग्री डालते समय बृहस्पति का गायत्री मंत्र या ओम ब्रीं बृहस्पतये नमः बोल सकते हैं। और कल होली खेलने के बाद लोगों में बेसन के बेसन का हलवा भी बांटना चाहिए, गुझिया भी सबको खिलानी चाहिए और लाल रंग के कपड़े में 9 चुटकी होलिका दहन की राख रख करके 11 पीली कौड़ियों के साथ अपने तिजोरी में रखनी चाहिए। और धनु राशि वालों को साफ या नए कपड़े पहन करके ही होली खेलना चाहिए। इस बात का अगर आप ध्यान रखेंगे तो होलिका आपके लिए सौभाग्यशाली होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
मकर और कुंभ राशि वालों के लिए होलिका दहन के खास उपाय क्या हैं ये तो हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले बात करते हैं आज के ईमेल कुंडली विजेता के बारे में। आज के हमारे ईमेल कुंडली विजेता हैं राजस्थान के रहने वाले सत्यनारायण सैनी। इन्होंने हमें मेल किया है और इन्होंने जानना चाहा है इनका भविष्य कैसा रहेगा, साथ ही शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्या ये ठीक रहेगा, जानते हैं पंडित जी से। पंडित जी इनकी डिटेल्स मैं आपको बता देती हूँ। सत्यनारायण सैनी इनका नाम है, 27/10/1965, 12:27 दिन के झुंझुनू राजस्थान में इनका जन्म हुआ है। भविष्य और शेयर मार्केट में क्या ये इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसके बारे में जानना चाहते हैं।
देखो श्रद्धा, एक बार चेक कर लो डिटेल। सत्यनारायण सैनी इनका नाम है।
जी
27 अक्टूबर 1965 को इनका जन्म हुआ है, 12:27 में दोपहर को, झुंझुनू राजस्थान में। इनकी जन्म लग्न धनु राशि है और इनकी जन्म राशि वृश्चिक राशि है। अनुराधा नक्षत्र के चौथे चरण में इनका जन्म हुआ है।
जी।
इनकी कुंडली में सूर्य नीच राशि में है, चंद्रमा नीच राशि में है, बृहस्पति शत्रु राशि में है, शुक्र शत्रु राशि में है। कुल मिलाकर के अगर इनके जीवन को देखा जाए तो इनका जीवन संघर्षों से होकर के गुजरा है। इन्होंने हर कदम पर संघर्ष करके सफलता प्राप्त की है और मेहनत से कभी इनका पीछा नहीं छूटा है। बचपन में शनि की महादशा में इनका जन्म हुआ था। उसके बाद में बुध की महादशा इनकी बहुत सामान्य रही। केतु की दशा में कोई चमत्कार नहीं हुआ और शुक्र की दशा जो थी वो भी इनकी स्वास्थ्य के लिए और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने वाली दशा थी। 6 अप्रैल 2014 से सूर्य की दशा शुरू हुई है। यद्यपि ये भाग्योदय की दशा है, इसमें इनका भाग्य उदय होना चाहिए था, मिट्टी छुए तो सोना होना चाहिए था, लेकिन सूर्य इनका नीच राशि में बैठा हुआ है और नीच राशि में बैठ करके मकर के नवमांश में है, इसलिए ये 6 साल का समय भी संघर्षों में ही गुजरा, लेकिन कुछ तो बेहतर हुआ। लेकिन अब जब से चंद्रमा की दशा चल रही है, चंद्रमा पर शनि की पूरी दृष्टि है, जितना पैसा आ रहा है आते ही फुर्र हो जा रहा है, पता ही नहीं लग रहा है कि पैसा कहाँ है। न तो बैंक बैलेंस हो पा रहा है, न तो घर हो पा रहा है, न तो वाहन हो पा रहा है। 58 साल की उम्र हो गई है, न तो आर्थिक स्थिति मजबूत हो पा रही है। अच्छा देखो, <clears throat> शेयर का काम जानने के लिए आदमी को उसके आयेश और धनेश को देखना चाहिए और शुक्र को देखना चाहिए। अगर इनके आयेश को देखा जाए तो शुक्र व्यय भाव में बैठा हुआ है और शुक्र की स्थिति वृश्चिक राशि में है, जो शेयर बाजार में इन्हें लंबा नुकसान दे सकती है। इसलिए मैं मना करना चाहूँगा कि शेयर बाजार का काम आप भूल करके मत करिएगा। बाकी आपका भविष्य ठीक है और भविष्य ठीक करने के लिए एक उपाय, 5 किलो चावल, 3 मीटर सफ़ेद कपड़ा, एक बजने वाला शंख, एक चांदी का सिक्का और एक मोती की माला, ये सारा सामान इकट्ठा करके हर 6 महीने पर किसी अपने पुरोहित को या किसी कर्मकांडी ब्राह्मण को दान करिए, तब जा कर के आपकी परिस्थिति में सुधार होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज मकर राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
चलिए, अगर आपकी मकर राशि है तो बताए देता हूं कि आपके द्वितीय भाव में सूर्य बुध शनि की स्थिति बनी हुई है। और आप ये भी जानना चाहते होंगे अगर मकर राशि है कि केंद्र में कौन ग्रह है, तो केंद्र में राहु और केतु हैं। शनि की साढ़े साती आपके ऊपर चल रही है, होली आई है, कुछ आपका भला करे, इसके लिए होलिका के स्थान पर जब जाइएगा तो दक्षिण की तरफ खड़े होइएगा, उत्तर की तरफ मुंह करिएगा, ध्यान रखिएगा। और जो भी सामग्री डालना है उसे ओम संग शनैश्चराय नमः कहते हुए डालिएगा। होलिका दहन के बाद कल उड़द के दाल के बनी हुई इमरती बाजार से खरीद करके या घर में बनवा करके लोगों को खिलाइएगा। और सुबह नीले रंग के कपड़े में 11 चुटकी होलिका दहन की राख रख लीजिएगा, 11 लोहे की छोटी छोटी कीलें रख लीजिएगा और उसको बांध करके तिजोरी में रख लीजिएगा। निश्चित रूप से इससे आपके आर्थिक परिस्थिति पर असर पड़ेगा। जामुनी रंग का गुलाल अपने कारोबारी मित्रों को लगाइएगा, इससे आपको लाभ मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और योगेश हमारे साथ कॉलर जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत स्वागत है योगेश जी, बात कर सकते हैं आप पंडित जी से।
पंडित जी नमस्कार जी।
हाँ नमस्कार
हाँ जी, मैं बहुत देर से 2 साल से 4 साल से आपका लगातार प्रोग्राम देख रहा हूँ।
जी।
ऐसा है, मेरे बेटे का जन्म है 27/11/84 2:20 AM।
जी।
तो उसका देखना भविष्य क्या है अगले 3-4 साल में। वो एक्चुअली उसके 3 ग्रुप CA के क्लियर हो गए हैं, एक ग्रुप रहता है वो नहीं हो रहा है, तो इसलिए थोड़ा परेशानी है। तो वो करना चाहता है, करे नहीं करे ये बताना है।
देखो योगेश भैया, ऐसा है कि आपके पुत्र जो हैं उनके शिक्षा भाव का स्वामी चंद्रमा है, जो बृहस्पति से छठा आठवां है।
सीए का एक जो पेपर बाकी है, चाहे 8 पेपर बाकी हों चाहे 4 पेपर बाकी हों, जिसका मई और नवंबर में परीक्षा होनी है, तो इस साल का ग्रह गोचर ऐसा है कि इनको सफलता तो मिल सकती है, लेकिन सफलता के लिए इन्हें थोड़ा सा प्रयास करना पड़ेगा। वो प्रयास ये है कि इन्हें सुबह शाम गणेश अथर्व शीर्ष का 5-5 बार पाठ करना चाहिए और गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। अगर ये नियमित रूप से स्नान करके गणेश अथर्व शीर्ष का 5 पाठ करना शुरू करें तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि नवंबर तक इनका सीए कंप्लीट हो जाएगा और ये एक अच्छी ज़िंदगी जीना शुरू करेंगे। बहुत देर हो गई है, 34 साल के हो गए हैं और ऐसी अवस्था में ये बहुत देर हो गया है इनके कोर्स के लिए। अब अगर गणेश की उपासना नहीं करेंगे तो ये सीए अधूरा रह जाएगा। जय मां विंध्यवासिनी।
मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज कुंभ राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
देखिए, कुंभ राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपके राशि में सूर्य बुध शनि की स्थिति है। आपके भाग्य भाव का स्वामी शुक्र द्वितीय भाव में है बृहस्पति के साथ। तो वैसे तो आपका सब कुछ अच्छा है, होली आपके लिए मंगलमय होकर के ही आई है, लेकिन पश्चिम दिशा की ओर अगर खड़े होकर के होलिका में सामग्री डालिए तो ये और भी मंगलकारी आपके लिए होगा। और शनि के मंत्रों का थोड़ा उच्चारण कर दीजिए। होलिका दहन के बाद सिंघाड़े लोगों में बांटिए और होली के दिन सुबह नीले रंग के कपड़े में 11 चुटकी होलिका दहन की राख के साथ 7 काजल की छोटी छोटी डिब्बियां रख करके तिजोरी में रख लीजिए। नज़र जादू टोने से आप बच जाएंगे। और अपने चेहरे को दही से होली वाले दिन जरूर धोएं और अपने कपड़ों पर इत्र छिड़कें। निश्चित रूप से इससे आपका भाग्योदय होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब बात करते हैं मीन राशि वालों की। मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज मीन राशि वालों को होलिका दहन पर कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं।
चलिए, अगर आपकी मीन राशि है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये होली बड़े ही पुनीत अवसर पर आपके सामने उपस्थित हुई है, क्योंकि इस साल होली पर बृहस्पति आपकी राशि में उच्च के शुक्र के साथ हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है, छोटी बात आपके राशि के लिए नहीं है। दो दो शुभग्रह, उसमें भी एक उच्च राशि में स्थित हो, ये बड़ी बात है। लेकिन छठे भाव में चंद्रमा इस होली पर है। ऐसे में कहना ये चाहता हूं कि ये शत्रु और रोग के स्थान में चंद्रमा की स्थिति होने से आप थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो जाइए और उत्तर पूर्व दिशा की ओर खड़े होकर, ईशान कोण में खड़े होकर के और साउथ वेस्ट में मुंह करके होलिका में जो भी सामग्री आप डालना चाहते हैं वो डालिए और ओम गुरुवे नमः इस मंत्र को जप करते हुए आप सामग्री डालिए। होलिका दहन के बाद सुबह कल हो सके तो लोगों में केले बांटिए या किसी धर्म स्थान में जाकर के एक दर्जन केला प्रसाद के रूप में चढ़ा दीजिए। और सुबह थोड़ा सा पीले रंग का कपड़ा लेकर के जहां होलिका दहन हुआ है वहां जा कर के होलिका की 7 चुटकी राख पीले कपड़े में रख करके और 7 तांबे के छेद वाले सिक्के या 11 कौड़ियाँ मिल जाएं तो इसे बांध करके अपने तिजोरी में रख लीजिए। निश्चित रूप से इससे आपके आर्थिक परिस्थिति पर असर पड़ेगा। और होली वाले दिन नया रुमाल अपने पास जरूर रखिए, इससे आपका और आपके कार्यों में सफलता मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
पंडित जी बहुत अच्छी जानकारी, होलिका दहन पर क्या उपाय करें आपने बताया था कि माँ लक्ष्मी की कृपा मिले। अपना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं आज का विषय आपको पसंद आया होगा।
धन्यवाद।
कल भी होली पर पंडित जी के साथ जरूर देखिए होली स्पेशल Kaalchakra. कल के उपाय आपको साल भर खुशियां देकर जाएंगे। लेकिन जाते जाते बहुत ज़रूरी बात, 4 अप्रैल को Kaalchakra को 12 साल पूरे हो रहे हैं। आप अपने वीडियोस के माध्यम से Kaalchakra के सुनहरे और बेमिसाल सफर का हिस्सा बन सकते हैं। Pandit Suresh Pandey जी और Kaalchakra की पूरी टीम का मनोबल बढ़ा सकते हैं। आप हमें अपने वीडियोस हमारी ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं जो है kaalchakra@bagnetwork.in। आप अपने अनुभव हमसे साझा करेंगे तो ये दिन और भी ज़्यादा खास बन जाएगा। आज के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार।